है आपके अपने चैनल पर। यहाँ हम बात करेंगे Bsc Nursing एडमिशन 2021 के टर्म्स में थ्रू NEET score 2021 के टर्म्स में। यहाँ चार राउंड में होगी काउंसलिंग, एमसीसी ने जारी किया नोटिस। तो इस मुद्दे को हम यहाँ पर देखेंगे कि नोटिफिकेशन में क्या-क्या मेंशन किया गया है, क्या चीज़ें नहीं हैं और कब से क्या हो सकता है। देखिए, हम आ गए हैं ऑफिशियल वेबसाइट पर, directorate general of health sciences यानी मेडिकल काउंसलिंग कमेटी की ऑफिशियल वेबसाइट पर। यहाँ आप जब यूजी में जाते हैं, यूजी सेक्शन में जब जाएंगे आप, तो यहाँ पर आपको दिखेगा नोटिफिकेशन जो इन्होंने अपलोड किया है हाल ही में। देखिए, ये यहाँ पर सारे बहुत सारे नोटिफिकेशन पड़े हुए हैं, उन्हीं में से एक नोटिफिकेशन देखिए ये दिख रहा है, conduction of four round of all India quota counselling by MCC of DGHS। तो इसे आप जब डाउनलोड करेंगे तो आपको पूरी की पूरी डिटेल यहाँ पर अब मेंशन हो जाती है, उसे आप जो है देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट का इसमें एक ऑर्डर आपको मिल जाएगा और उसे आप देख पाएंगे, चीज़ों को समझ भी पाएंगे। देखिए, ये नोटिफिकेशन है, अर्जेंट नोटिस दी गई है कि 15% कोटा और जो है यूजी और पीजी दोनों के लिए कंडक्टिंग के लिए यहाँ पर बात कही गई है। तो यहाँ पर 15% for UG and 50% for PG seats के लिए all India quota, honourable supreme court and gazetted notification by, यानी ये जो यहाँ पर कहा गया online 4 round of all India counselling, round 1, round 2, round 3, mop up round, तो ये सारे यहाँ पर पूरी चीज़ों को क्लियर किया गया है। आप यहाँ पर देख सकते हैं। देखिए, जो अपडेट आपको न्यूज़पेपर और मीडिया सोर्सेज के थ्रू भी यही चीज़ मिलेगी कि नीट काउंसलिंग 2004 चार राउंड में होगी नीट काउंसलिंग। और यहाँ पर यह निर्णय 50% पोस्ट ग्रेजुएट और 15% जो है ग्रेजुएट सीटों के लिए सी-, सीटें केंद्रीय पूल के अंतर्गत आती हैं। उन्हें सुप्रीम कोर्ट ने नई काउंसलिंग पॉलिसी को मंजूरी दे दी है। एमसीसी के अनुसार नीट काउंसलिंग का आयोजन 4 राउंड में किया जाएगा। तो यहाँ देखिए, देश भर के हजारों छात्र जो है नीट 2021 काउंसलिंग शुरू होने का इंतजार कर रहे हैं। ऐसे में एमसीसी यानी मेडिकल काउंसलिंग कमेटी ने जो है नोटिस जारी कर दी है ऑफिशियल वेबसाइट पर, अभी हमने आपको दिखाया है। और ये जो है राउंड इसी तरीके से MBBS, BHMS, BUMS सभी की चलेगी। उसी में आपकी जो ऑल इंडिया कोटे के तहत Bsc Nursing की भी होंगी, क्योंकि वो यूजी के अंतर्गत ही आती हैं। तो ये सब उसी के अंतर्गत एक साथ ही काउंसलिंग शुरू की जाएंगी। एग्जाम्पल के तौर पर हम बता सकते हैं आपको bhu है और jipmer है, ऐसे बहुत सारे इंस्टीट्यूट हैं जो डायरेक्टली यही एमसीसी के थ्रू ही काउंसलिंग कराएंगे। आप कंफ्यूज ना हो, और एक कुछ लोग कंफ्यूज हो रहे होंगे क्योंकि इस समय I G M S, I G I M S Patna का जो है जारी हो गया है, तो वो अलग है, उन्होंने अलग से अपना जो है स्टेट लेवल पर की अलग है, क्योंकि जो सेंट्रल बॉडीज़ हैं, जो सेंट्रल गवर्नमेंट की हैं, उनमें हंड्रेड परसेंट कोटे के साथ होंगी, तो उसमें जितनी सीट्स होंगी वो सब के सब एमसीसी के थ्रू ही होंगी। तो आप वेट करिए, उनका रजिस्ट्रेशन कैसे होगा, क्या होगा, सब कुछ जब तक एमसीसी नोटिफिकेशन नहीं जारी करता तब तक आपको बता पाना कठिन होगा। बस इतना आप याद रखिए, जब तक एमसीसी नहीं काउंसलिंग कराएगा तब तक आपको वहाँ एडमिशन नहीं मिलेगा। तो इसलिए आप रेडी रहिए, तैयार रहिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जैसे इन्फॉर्मेशन आएगी हम आपको इन्फॉर्म करेंगे। तो मिल बने रहिए चैनल पर, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।